आज हम करेंगे क्लास 12 फिजिस के निमेरिकल्स हिंदी मेडियम के हमारा नेस्ट जो चेप्टर पर हम निमेरिकल करने वाले हैं वो है धारा का चुमकी प्रभाव चेप्टर नमबर फोर इसके निमेरिकल्स देखिए इसके ज्यादा तर निमेरिकल्स सीधा कल्कुलेशन पर बेस्ट है इस चेप्टर में जो कॉस्चन है वो ज्यादा घुमाओदार नहीं होता है इसके स्टेट्मेंट बस कुछ वेल्यूज कुछ डेटा दिया होता है उसको आपको एक फर्मूला में पूट अप करना है और उसको सार्व करना है तो निमेरिकल्स इसके आसान है बहुत और कल्कुलेशन पर बेस्ट है और कल्कुलेशन आपको मैं तो कल्कुलेटर करके आंसर आपको बता दूँगा लेकिन आपको calculation को manually करना है अपने से करना है ताकि उसकी practice हो मैं करूंगा तो बहुत time लाएगा और हमारे ऐसे practice भी नहीं होती हम सीधा calculation को आपको process को समझाते हैं इसके बाद आप उसको manually calculate करिए ठीक है चलिए देखे हम देखते है question number first calculation की practice आप अच्छे से करिए question number first देखे तार की एक वित्ता का कुड़ली में question जैसा कि आपको पता है कि question क्या है मेरे board पर display होता है उस question को आप board से देख लीजिए question number first ही डाल दूँ मैं question number 4.1 board से आप question को पढ़िए और हमारा question है तार की एक वृत्ती कुड़ली में 100 फेरे हैं देखो वृत्ती कुड़ली की बाद कर रहा है इस तरह से सपोज हमारे पास एक वृत्ता कार कुड़ली है और इसमें फेरों की संख्या यहाँ पर given है यह 100 फेरे दिये हैं 10 इक वृत्ता को लपेटा गया है इसकी तरिजिया आर है प्रत्यक के तरिजिया आठ सेंटीमीटर है आर इक वृत्तीमीटर देट मिन्स 8 इंटू 10 to the power minus 2 मीटर आप उसको मीटर में चेंज कर लेंगे 0.4 ampere विज़ धारा प्रवहित हो रही है धारा कमान दिया I equal to 0.40 ampere कुंडली के केंदर पर चुमकी छेतर का परिमाड यहाँ पर देखे पूरा फार्मूला पर ही बेस्ड है कुंडली के केंदर पर चुमकी छेतर की तीब्रता का परिमाड हमको निकालना है तो रिती कुंडली में धारा प्रवहित की जाए तो रिती कुंडली में धारा प्रवहित करने पर इसके केंदर में चुमकी छेतर की तीब्रता का फार्मूला होता है mu 0 upon 4 pi 2 pi ni upon r आपको सुत्र रयाद होना चाहिए completely सुत्र पर ही आधारी numerical है कुछ नहीं इसमें मैं इस्टार्टिंग में बता दिया इसका numerical बहुत आसान है only आपको calculation बनना चाहिए अब value put up कर दो mu 0 upon 4 pi का value हता है 10 की घात्रेट 7 into 2 into pi का value 3.14 into n question में दिया है फेरों की संख्या कितना 100 into i i का मान दिया है 0.4 ampere और upon radius दिया है 8 into 10 to the bar minus 2 अब इसमें क्या करना है आपको कुछ नहीं करना है multiply divide करना है इसकी आपकी practice होनी चाहिए कि 10 के घात सब से पहले आप 10 के घात को साल्व करिए इनको आप साल्व करिए उसके बाद इनको साल्व करिए 2 को इसके साथ multiply करके साल्व करिए और यह आप साल्व करिए इसको मैं साल्व करके सिधा आपको answer बताते जा रहा हूँ कि answer क्या आएगा ठीक है इसका जो final answer NCRT के book NCRT के question है complete आपको मालूम है हम NCRT पर ही कर रहे है तो NCRT में जो answer आए है मैं बताते जा रहा हूँ इसका calculation आप लोग करिए इसको साल्व करने पर आएगा 3.1 into 10 to the power minus 4 tesla 3.1 into 10 to the power minus 4 tesla यह इसका answer होगा यह step आपके लिए मैंने work दिया इसको simplify करने की आप practice करिए और इसमें कुछ नहीं लगभख सभी निमेरकल इसमें इसी तरह के calculation पर based है ठीक है तो यह हो गया हमारा first question सिर्फ आपको formula पता होना चाहिए और value इसमें put up करना है ज्यादातर question 90% question ऐसे ही है direct चलिए next अच्छा इसमें यदि आपको चुमकी छेत्र की तिवरता के दिशा के बारे में बात करें तो ध्यान रखना यदि इसमें anti-clockwise यदि anti-clockwise current flow हो रहा हो तो चुमकी छेत्र की तिवरता प्रिस्ट के बाहर होती है यह बाहर होती है Maxwell के नियम से यदि हम Maxwell के screw लाग यहाँ पर लगाए तो यहाँ पर हम क्या करेंगे screw को anti-clockwise घुमाएंगे या दाहिने हाथ का नियम को ऐसा apply करेंगे तो इस तरह से यदि यह धारा की दिशा है तो यह चुमकी छेत्र की तिवरता क्या होगी 4.2 इसमें फार्मूले बहुत हैं इस शेक्टर में लेकिन टोटल का नियमेर्कल फार्मूला पर ही बेस्ट है इसलिए ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है इसमें नियमेर्कल एक ताम्बे सीधे तार में 35 एंपियर विद्धार प्रवाहित हो रही है अब यहाँ पर इस्टेट लाइन कंड़क्टर के बारे में बात हो रहा है यह इस्टेट लाइन कंड़क्टर है इसमें हम जो धारा प्रवाहित कर रहे हैं करेंट वो है 35 एंपियर का तार से 20 सेंटिमीटर की दूरी पर है यह यह आर है 20 cm तो R को हम लिख लिए 20 cm इसमें 100 को डिवाइट करेंगे clear तो 20 upon 100 that means 1 upon 5 meter clear ये दिया हुआ है कि दूरी परिस्थित किसी बिंदू पर चुमबकी छेतर का परिमार कितना आसान कोस्षिन है मैं आपको बताया ना पहले ही कि इसके निमेरकल्स बहुत ही आसान है सिधा फार्मूला पर आधारी थे तो किसी चालक से 8 दूरी पर इस्थित किसी बिंदू पर चुमबकी छेतर की तिवरता b equal to होता है mu naught upon 4 pi 2i upon r ये फार्मूला होता है mu naught upon 4 pi 2i upon r सिधा ये फार्मूला है तो इसका value है गा 10 to the power minus 7 into 2 और धारा कमान दिया हुआ है कितना 35 MPR और बटे r कमान एक बटे 5 1 upon 5 ये हो जाएगा अब इसको आप साल्वो कर लेंगे तो इसका answer आ जाएगा 3.5 into 10 to the power minus 5 3.5 into 10 to the power minus 5 टेसला ये और ये हम इसमें चुमकी छेतर की तीवरता की दिसा बताना चाहें तो क्या होगा देखो इस तरह से चालक तार को हम ऐसे पकड़े हैं right hand rule Maxwell का तो right hand rule से ऐसा पकड़ने से क्या होगा हम fingers को इस तरह से मोड़ेंगे ये जैसे मेरा pain है इसमें धारा इधर पाहित हो रही है तो ऐसे पकड़ूँगा तो क्या होगा दिसा प्रिस्ट के लंबवात अंदर की ओर ये आपको सभी को मैक्समेल के दाहें आत के नियम से आप उसकी दिसा को बता सकते हैं तो यहाँ पर चुमकी शेतर के दिसा क्या होगी अंदर की ओर होगी है चालक तार को पकड़ने से हम दाहिने हाथ से इसको इस तरह से पकड़ें कि अंगुठा क्या है धारा के दिसा को पदसीत करें तो उगलियां क्या होती है चुमकी शेतर की दिसा क्या होगी मतलब लंबवत अंदर की ओर clear बस ऐसा आपको ध्यान देना है तो यह है 4.2 देखो यह भी सिधा calculation पर based है यह calculation आप लोग कर ले ना इतना calculation आप से बन जाएका बहुत असानी से यह इसका answer है तो ज़्यादा तर question formula पर ही based है main है आपको proper formula पता होना चाहिए मैं starting से आपको बोल रहा हूँ कि numericals करने से पहले आपको requirement है कि chapter का concept clear हो और chapter में जितने भी numericals जितने भी formula डिराई हुए है सब आपको रटा हुआ हो third number question 36 तल में रखे एक लंबबे सिधे तार में 50 इंपियर विजुदारा प्रवाहिद करने पर उत्तर से दक्षिर दिसा इसमें बता दिया ये वी वैसी question है ये है north, south, right side में हो जाएगा east और west तो इसमें हम उत्तर से दक्षिर दिसा के पर धारा प्रवाहिद करने हैं 50 इंपियर का 50 इंपियर का तो यहाँ पर दिया है current equal to 50 इंपियर तार के पूर्वा में दो समय 5 मीटर की दूरी पर यहाँ से पूर्व दिसा में 2.5 मीटर की दूरी पर आर 2.5 मीटर यहाँ मीटर में दिया है किसी बिंदु पर चुमा की छेतर की तीवरता same question हुआ भाई इसमें कुछ भी नहीं है है ना इसको नहीं भी बताता तो आपका बना लेते हैं आसानी से पूछ नहीं है बाद में NCRT के बाद जब मैं आपको competitive base numerical कराऊंगा तो वहाँ पर कुछ अलग label के question आपको कराऊंगा तो सीधा formula यहाँ पर भी लगेगा B equal to mu naught upon 4 pi 2i upon r that equal 10 to the power minus 7 2 into current 50 current कमान है कितना 50 और दूरी दिया है 2.5 इसको आप salvo कर लेंगे इसको आप salvo करेंगे तो आप answer मिलेगा question number 3 answer NCRT में दिया इसने 4 into 10 to the power minus 6 4 into 10 to the power minus 6 Tesla ठीक है आप यहाँ पर ऐसी इसको salvo कर सकते हैं इसको आप salvo करेंगे तो दूरी 20 हो जाएगा यह और 20 हो जाएगा तो 2 दूरी 4 और 1 0 इसके साथ है minus 6 तो कुछ नहीं रखा है आसानी से कर सकते हैं यह इसका answer है और यहाँ पर आपको इस दिसा बताना है तो देखो अभी जो बताया उसका ठीक उल्टा है अभी धारा उपर की ओर था ऐसे हम पकड़े थे अंदर की ओर अब यह इस तरह से है अब हम इसको ऐसे पकड़ेंगे यह उल्टा पकड़ेंगे तो धारा की दिसा क्या हो जाएगी प्रिस्ट के लमवत बाहर की ओर यह आपको जानना जवरी है क्योंकि काम्टिटी अग्जाम में जब यह मल्टिपल चाहिसे पूसता है तो साथ में ज़रूर पूसता है कि उसकी दिसा चुमबकी छेटर की तिवरता की दिसा क्या होगी तो बस आपको राइट हैंड ग्रिप रूल मैं एक स्मयल के दाहने हाथ के पकड़ने का नियम को बस एप्लाई करती जाने है आपको तार को उसी हिसाब से आप पकड़ो यहाँ तार को मैं ऐसा पकड़ रहा हूँ अंगठे की तरफ धारा तो यह उंगलियों के मूरने के दिसा प्रिष्ट से बाहर अभी ऐसा पकड़ रहा है तो प्रिष्ट के अंदर था क्लियर कोस्चन नमबर 3 नेस देखते हैं कोस्चन नमबर 4 पूरे नुमेरकल्स ऐसी डारेक्ट फार्मूला पर बेस्ड है पूरे नुमेरकल्स इसमें कुछ नहीं है नुमेरकल्स के लिए जिन लोग परिसान होते हैं बहुत डिफिकर्ट लगता है मेरे गाइडलाइन को आप मानते जाए चेप्टर को बढ़िया पढ़ने के बाद फार्मूला को रट लीजिए और आपको कल्कुलेसन आना चाहिए फोर पाइंट फोर नेस्ट कॉस्चन फोर नंबर कॉस्चन यहाँ पर दिया हुआ है वियोमस्थ वियोमस्थ खीचे 26 बीजले के तार में वियोमस्थ मतलब होता है होरिज्डेंटल 36 90 पे विधार प्रवाहित करने धारा पूरो से पस्चिम प्रवाहित हो रही है तार के 1.5 मीटर नीचे विद्धु छेत्र के कारण वही वही कोस्चन है पूरा सारे कोस्चन इसमें रिपीट कर दिया देखो ऐसा है तार 36 जैसे हम सर्विस लाइन उपर से खिषते हैं इस पकार से वो बोला है इस पकार से नार्थ होता है साउथ ये इस्ट ये वेस्ट तो धारा ऐसी प्रवाहित हो रही है धारा का मान है यह सेम कोस्चन है बस इसकी दिशा को बदलते जा रहा है 90 एंपियर 90 एंपियर और तो करेंट का फेल्यू हो गया 90 एंपियर और इससे आर बराबर कितनी दूरी पर दक्षण जी समय 1.5 मीटर नीचे 1.5 मीटर नीचे मतब आर का फेल्यू वही वही काम बोरिंग भी लगता है देखो तार के सिच्वेशन को बदलते जा रहे इतने नीचे मेरे करस हो गए इसने बी इक्वाल टू म्यू नाट अपान 4 पाई 2 आई अपान आर 10 एक्वाल टू 10 तुद माइनस 7 2 इंटू 90 अपान 1.5 अब इसको आप सालव कर लिजे यह हो जाएगा 60 में हो जाएगा 6 दू नी बारा 1.2 इंटू 10 तुद पाउर माइनस 6 देखो कितना अशर देता है 1.2 इंटू 10 तुद पाउर माइनस 5 पारी इसके साथ में मल्टिप्लाई होगा तो 10 तुद पाउर माइनस 5 हो जाएगा 1.5 है तो 60 हो जाएगा तो यह हो जाएगा 4.4 और इसमें धारा की दिशा बोले तो तार को आप कैसे पकड़ोगे ऐसा तार को ऐसा पकड़ोगे इस तरह से तो यह उंगलियों की मिर्णों की दिशा अंदर से बाहर क्योर होगी तो चुमबकी छेतर की तिव्रता की दिशा क्या होगी? बाहर वैसे उसको एक बार आप पूरा टेखनिक बना के रख लो उपर तो बाहर नीचे तो अंदर उत्तर से दक्षिन की और पूर से पस्चिम की और एक तरप अंदर एक तरप बाहर आपको ऐसी याद हो जाएगा हो तो यह हो गया 1.2 इंटर 10 डूपार माइनस 5 टेसला तो यह चारों कोस्चन तो बिल्कुल एक जैसे रहे सभी कोस्चन में डारेक्ट फार्वूला है अब आपन देखते हैं कोस्चन नमबर 4.5 एक तर जिसमें 8 इंपियर विद्धारा प्रवाहित हो रही है 0.15 टेसला के एक समान चुमकी छेत्र में छेत्र से 30 डिग्री का कोड़ बना रहा है ठीक है तो इसके कांगला में लगने वाले बल की गढ़ना कीजिए देखो यहाँ पर इस तरह का सिच्वेशन है एक समान चुमकी छेत्र है यह एक समान चुमकी छेत्र है और यहाँ पर चुमकी छेत्र की तीब्रता का वेल्यू दिया हुआ है यह इस पकड़ चुमकी छेत्र तीब्रता है और बी का वेल्यू दिया है 0.15 टेसला 0.15 tesla यह दिया हुआ है और बोलता है इसमें एक तार है 30 अरुब बनाते हुए एक तार रखा हुआ है ठीख है ये थोड़ा अलग अच्छा कोस्चन है ये एक तार है और जो इसके साथ में 30 डिगरी का कोण बनाये हुआ है 30 डिगरी कोण बनाये हुआ है अब यहाँ पर बोला है एकांक लंबाई इसकी एकांक लंबाई पर लगने वाला पर तो मान को अपन भरते जाते हैं current कमान दिया हुआ है इसमें जो धारा सब धारा भारा है कितना लिखाना इसको में यह धारा कमान है कितना 8 एंपियर तो I कमान 8 एक आंक लंबाई मतलब L कमान 1 B माने चुमकी छेतर किती ब्रता 0.15 इंटू साइन 3 संस को पर बनाया है तो साइन 30 that equal यह हो जाएगा 8 इंटू 0.15 इंटू साइन 30 माने एक बटे 2 साइन 30 संस माने बटे 2 होता है अब यह हो गया 4 दुनिया पंदरा चौक साथ यह 6 नूटन ठीक है पंदरा चौक साथ दो पाइंट के बाद डेसिमल लगेगा तो एक और यह 0.6 नूटन यह इसका आंसर हो जाएगा 0.6 नूटन तो फाइनली आपको क्या पता होना चाहिए यह फार्मूला पता होना चाहिए सबसे इंपॉर्टन बात है कि रिलेटेट फार्मूला इस चेप्टर में फार्मूले बहुत है तो पूरे फार्मूले आपको सबसे पहले रटना है नूटन आसानी से बन जाएगा ठीक है यह हो गया 5 नंबर कोस्टन NCRT का कम्प्रीट कोस्टन देख रहे हैं अपन आसमा इसमें चुमकी छेतर की दिव्रता की दिशा भी पूचा है तो चुमकी छेतर की दिव्रता की दिशा चालक तार इस तरह से है ऐसा पकड़ेंगे तो अंदर क्योर होगा ठीक है, आंसर मिलीखे न, अंदर क्यों रोगा बस चालक तार को अपने दहेने हाँ से पकड़ के देखना है कि किस दिशा में उंगलियां मूड रही है 6 नमर कोस्चन एक 3 सेंटिमीटर लंबा तार जिसमें 10 एमपियर विदिधार प्रहीत हो रही है ठीक है, तार का लंबाई दिया हुआ है 6 न, 3 मीटर लंबा तार यही कोस्चन है, यह भी बस तार की लंबाई काई ना देखे 30 दे दिया तो N दिया हुआ है 30 सेंटिमीटर में की मीटर में 3 सेंटिमीटर, स्वारी 3 सेंटिमीटर, that equals 3 into 10 to the power minus 2 मीटर कितना लंबा तार है, 10 एंपियर विज़ी धारा प्रवाहित हो रही है धारा कमान है, 10 एंपियर की धारा प्रवाहित हो रही है एक परिनालीका के भीतरी उसके अक्ष के लंबत रखा गया है ठीक, परिनालीका में रखा गया है मतलब इस तरह के परिनालिका के अक्ष में उस तार को रखा गया है इसकी एक आंक लम परिनालिका बितर कमान B 0.27 T है B कमान 0.27 Tesla इतना दिया हुआ है तार पर लगने वाला चुम्बकी बल ग्याद कीजिए F का value हमको ग्याद करना है सेम कोस्चन है जैसे भी आप हमने बनाएं सेम कोस्चन है चुम्कि बल F बराबर होगा I L B साइन थीटा clear that implies यहाँ पर देखो F equal I कमान दिया हुआ है कितना 10 A लंबा ये दिया हुआ है 3 into 10 to the power minus 2 चुम्बकी छेतर के तीबरता कमान दिया हुआ है 0.27 और अक्ष के समनानता लखा है मतलब चुम्बकी छेत लंबवत होगा तो साइन क्या हो जाएगा 90 डिग्री हो जाएगा साइन 90 का मान 1 होता है अब इसको हम सिंप्लिफाई कर ले तो कितो हो जाएगा देखिए 8.1 into 10 to the power minus 2 8.1 into 10 to the power minus 2 यह सब आप साल वो करते जाना असान है भी मैं दो लाइन में कर देता हूँ आप साइन 90 का फेली 1 होगा और इसको आप गुणा कर लेना ठीक है तीन चीजों का गुणा किया गया है यहाँ पर किसका 10 to the power minus 2 तो आल लेड़ी यहाँ लिख लिए 10 into 3 into 0.27 0.273 multiplied 10 करोगा 8.1 आएगा यह होता है इसका answer ठीक है तो 4.6 भी वैसी 4.5 जैसे ilb sin theta पर पूट करना है यहाँ 90 डिग्री को ध्यान रखना चुंकि पहनाली का क्याक्ष के समाना अंतर है तो चुंबकी छत्र की तिवरता की दिशा उसके लंबवत होती है और लंबवत होती है इसलिए theta का value हमने क्या पूट किया 90 अंस पूट किया तो छोटा-छोटा question है बस concept है इसमें 4.6 Now next question is 4.7 4.7 4.7 एक दूसरे से 4 cm के दूरी पर दो लंबे सीधे समानतर तारों में देखो दो समनांतर धारावा ही चालाग वाला question है इस तरह से दो समनांतर धारावा ही चालाग है एक में suppose current I1 flow हो रहा है दूसरे में current I2 चेप्टर तयार है तो आपको निम्हेरकल time pass लगेगा चेप्टर तयार नहीं है तो आपको कुछ पता ही चलेगा मैं क्या बता रहा हूँ एक दूसरे से 4 cm के दूरी पर रखे तिनका जो 20 का दूरी है R equal to 4 cm that means 4 into 10 to the power minus 2 meter इतने दूरी पर या db लिख सकते हैं उसको पर रखे हुए है 8 ampere 5 ampere का यह 8 ampere का current flow हो रहा है और यह है 5 ampere का current flow हो रहा है दोनों में ठीक है तार के 10 cm खंट पर बल काकलन कीजिए L का value दिया हुआ है 10 cm that means 10 into 10 to the power minus 2 meter यह तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं दोनों के बीच में लगने वाला बल तो f equal to formula होता है mu naught upon 4 pi 2 i1 into i2 निकाई लंबाई पर upon r 2 i1 into i2 upon r यह formula होता है इसके मान को भर दे 10 to the power minus 7 2 into i8 का मान 8 इसका मान 5 और बीच की दूरी को दिया हुआ है दोनों का 4 into 10 to the power minus 2 clear यहाँ पर हम salvo कर लें तो 2 2 सा हो जाएगा 2 फोर्जा हो जाएगा और 4 पंचे 20 ठीक है तो 2 into 10 to the power 20 तो 1 इसके साथ minus 6 हो जाएगा और यह जाक उसके साथ में 8 हो जाएगा तो 8 newton 2 into 10 to the power 8 newton कितना असर दिया देखो इसका question number 7 minus अच्छा कैसे साल बखर दिया मैं है देखो टू टू जार टू फोर्जार ठीक है अच्छा यह तो minus है ना तो यह 5 चौब 20 का दो लिखे इसके साथ एक 0 को multiply करेंगे तो हो जाएगा minus 6 और यह minus 6 plus 2 होगा है उपर जाके plus 2 होगा तो minus 6 plus 2 दोनों के 8 कर दिया था मैं minus 4 होगा 2 into 10 to the power minus 4 अब बोलता है यह तो होगा इकाई लंबाई के लिए लेकिन यदि तार की लंबाई कितना हो 10 into 10 to the power minus 2 मीटर हो तो कितना बल लगेगा तो therefore तब मालों बल लगेगा f dash तो f into उतनी लंबाई के लिए l हो जाएगा f command 2 into 10 to the power minus 4 और यह हो जाएगा 10 into 10 to the power minus 2 इसको सालव करेंगे अपन तो एक इसके साथ minus 1 हो गया minus 5 2 into 10 to the power minus 5 निउटन यह इतना बल लगेगा इकाई लंबाई के तार में इतना बल लगेगा और इतने लंबाई के तार में 10 cm के लंबाई के तार में 2 into 10 to the power minus 5 न्यूटन बल लगेगा ठीक है clear यह हो गया question number seven तो यहाँ पर क्या था महत्तपुर्णू question में यह सूत्र आपको रहना थी याद कुल मिला के सब question इतने question करने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि हमको फार्मूले याद होने चाहिए फार्मूला याद होना चाहिए value put up करो और उसको simplify करो ठीक है यह हो गया question number seven now question number eight question number eight देखते हैं लगभा सभी question सीज़े फार्मूले पर है और initial practice के लिए ज़ार रही है कि आपको सूत्रा का practice हो जाता है इसे eight number question पास पास फेरवाली परियनालीका 80 cm लंबी है ठीक है यह परियनालीका पर best question है इस तरह से परियनालीका है और इसमें 80 cm लंबी है परियनालीका की जो लंबाई है 80 cm that means 80 into 10 to the power minus 2 meter इसमें 5 परते हैं जिसमें से प्रत्यक में 400 फेरे हैं परतों की परत हैं इसमें 5 और फेरों की संख्या 5 परत लंब layer है और फेरों की संख्या कितना है फोर 100 है परियनालीका का ब्यास 0.1 cm है 2R equal to 1.8 cm मतलब radius equal to हो जाएगा यह 0.9 cm और मीटर में चेंज कर दें ते हो जाएगा 0.9 into 10 to the power minus 2 meter यह दिया हुआ है 8 ampere विद्धार प्रवाहित हो रही है current का value है 8 ampere परियनालीका केंद्रक के पास चुमक की शेतर B के परिमाण की परिकलन कीजिए ठीक है तो B equal to mu not into n i होता है देखो यहाँ पर सबसे पहले हम निकाल लें कि परत 5 है और n फेरे तो कुल फेरों की संख्या सबसे अब हम पहले निकाल ले कुल फेरों की संख्या कि कुल फेरे कितने है इसने तो equal 5 परत है और 400 फेरे है तो हो जाएगा 400 into 5 that is 524 2000 फेरे total फेरों की संख्या इतने है इसलिए इकाई लंबाई में इसलिए इकाई लंबाई में फेरों की संख्या इकाई लंबाई में फेरों की संख्या कितना हो जाएगा कुल फेरों की संख्या मतलब 2000 बटे उसकी लंबाई तो लंबाई कितना दिया हुआ है 80 into 10 to the power minus 2 80 into 10 to the power minus 2 ठीक है इसको अपन साल्व कर लेते हैं यह हो जाएगा 1-0 केंसिल होगा 25 ठीक है 2500 हो जाएगा यह और 25 यह हो गया 2500 यह उपर जाएगा तो 2500 फेरों की संख्या कितना हो जाएगा अब अपने को पता है कि परिनालिका के ताराट चुमगी छेतर के तिवरता बीकोल्ट होता है mu naught into ni यह तो mu naught into ni mu naught का value आपको put up करना है तो mu naught का value किस तरह से put up करेंगे mu naught का अपने को direct value पता नहीं होता इसको adjustment करना पड़ेगा इसका mu naught का value direct पता नहीं होता या उसको आप निकाल कर रट किया यादर भी सकते हैं उसको मैं आपको तरीका सिखा रहा हूँ पहले mu naught upon 4 pi का गुणा कर दो और 4 pi का गुणा भाग कर दो into n into i अब mu naught upon 4 pi हो जाएगा 10 की घात रिंड साथ अब यह हो जाएगा 4 into pi का value 3.14 into n मतलब अभी हमने निकाला है फेरो के संख्या 25 और इसमें प्रवाही धारा 8 ampere 8 इसको हमको साल्व करना पड़ेगा इसको साल्व करिए तो answer इसका आजाएगा 4 into 3.14 10 की घात रिंड दो 2.5 गुड़ी 10 की घात रिंड दो तेसला यह इसका answer होगा यह चुमकी 6 तरती बता इसको आप simplify कर लेना यह सब आप लोग का काम है तो इसको साल्व करेंगे तो 2.5 into 10 to the power minus 2 टेसला आएगा यह इसका numerical तो यहाँ पर महत पूर्ण बाद क्या है इस question में सबसे पहले आपको फेरों की संख्या निकालना है फिर इकाई लंबाई में फेरों की संख्या निकालना है यह इकाई लंबाई में जो फेरों की संख्या है वही क्या है वास्तों में यहाँ पर put होता है तो यह हमने 25 पूट किया है mu naught का value पता नहीं होता तो 4 pi का गुणा, 4 pi का भाग करते हैं भाग गुणा, क्योंकि mu naught upon 4 pi बनाने से बन जाता है 10 की घा, 3,7 फिर 4 into 3.14 pi का value है इस तरह से इसको solve करते हैं यह adjustment आपको समझ म्याना चाहिए कि mu naught upon 4 pi मैं ने उसको क्यों बनाया clear, number 8 अब देखते हैं question number 9 इस वीडियो के एक दो बार देखोंगे आपको सब प्रेप्रिस हो जाएगा screen start लेने का ज़वरत नहीं है और लेना है, तो आप ले कि इसके notes बना सकते है notes आपको खुछ से बनाना है numericals का दूसरे का notes कापी करना मतलब वो guide हो गया फिर आपसे numericals कभी नहीं बनेगा practice खुद करिए उसकी 4.9 एक वरगा कार कुंडली जिसकी प्रत्यक भुजा 10 cm है 20 फेरे हैं इसमें 12 इंपर वित्हार पाहित हो रही है कुंडली उर्दाथार लटकी हुई है और इसके तल पर खीचा गया अभी लम इसके साथ चुमकी 3 संस कोड बनाती है कुंडली पर रंगने वाले बल युगमा के आगुर्ण की गर्णा की देखो बहुत अच्छा question है यह और बल युगमा के आगुर्ण पर बेज्ड है इस तरह से एक वरगा कार कुंडली है और इसको इस पकार से हम लटका के रखे है ठीक है और question में given क्या क्या है अपने को यह दिया हुआ है भुजा कुंडली की भुजा 10 cm कुंडली की भुजा 10 cm मतलब एक भुजा की लंबाई यदि एक भुजा की लंबाई मैं कहूं तो 10 cm बराबार 10 भागी 100 करेंगे तो 0.1 मीटर लिख सकते हैं अपन यह दिया हुआ है और साथ में दिया है तार के फेरों की संख्या तार के फेरों की संख्या 20 फेरे हैं इसमें 20 बारिस में तारला पेटा गया है धारा प्रहित्वरी 12 एंपियर I equal to 12 एंपियर का करेंट फ्लो हो रहा है और क्या गिवन है आप तो बोर्ड से पढ़ लो क्वेश्चन को 0.8 चुमबकी छेत्र की तिप्रता 0.80 टेसला यह दिया हुआ है और हमको ग्याद करने के लिए बोलता है बल आगुन तो बल आगुन टा का फार्मूला होता है I, N, A, B, साइन थीटा यह सुत्र आप ग्याद रखना चाहिए टाइक वल्टू होता है N, I, A, B, साइन थीटा आप यहाँ पर पूरा भेल्यू अपन फूट कर लेते है question में सब कुछ दिया हुआ है I का भेल्यू दिया है 12 MPL, 12 फेरों की संख्या 26 रखल तो लंबाई गुड़ी चौड़ाई वर्गा का रहे है तो लंबाई गुड़ी चौड़ाई लंबाई दिया है तो यह हो जाएगा 0.1 का स्क्राई यह एक अभेल्यू हो गया T का भेल्यू दिया हुआ है इसका B का भेल्यू दिया हुआ है 0.8 TESLA और SIGN यह हो जाएगा 90 डिग्री क्योंकि यह वर्गा कारकुंड़ी है प्रिष्ट के लंबत होगा तो 90 डिग्री हो जाएगा अब इसको साल्व करना आप लोग का काम इसको साल्व करोगे तो आंसर इसका मैं बता दूँ आपको 30 डिग्री के एंगर कितना 9 question number चुम्बकी 6 ती 30 अंस का कोण बनाए हुए स्वारी लंबत नहीं लटका है theta equal to 30 डिग्री होगा question में बोला है कि 30 अंस का कोण बनाके लटका हुए है तो sin 30 का value आप लोग पूट करोगे कितना 1 बटे 2 एक बटे 2 उसका मान पूट करोगे और फिर इसको simplify करोगे simplify करके देखना आप लोग answer आएगा इसका 0.96 newton meter 0.96 newton meter इसके unit होता है बला गुणा कर ये सब जितना भी मैं incomplete छोड़ रहा हूँ solution ये आपको करना ही है video के साथ ही जब आप fair notes बनाएंगे तो इसको rough में आपको calculate करना है इसने मैं only answer दे रहा हूँ आपको formula में value put करके concept clear कर रहा हूँ concept clear करके ने के बाद मैं formula को related बता रहा हूँ value put up करने के बाद ये आपको simplification आपका last work है जो आपको करना है clear ये हो गया 9 number question चलिए next दखते है 10 number question question number 10 question number 10 बहुत lengthy value वाला question है देखिए दो चल कुंडली गेलवानो मीटर M1 एवं M2 के भीवरा नीचे दिया गया है देखो M1 गेलवानो मीटर है इसका क्या का given है प्रतिरोध R1 equal 10 ohm क्रम से लिख रहा हूं है फेरों की संख्या N1 equal to 30 पुरा calculation है और कुछ ने question कुछ खास question नहीं है area of the cross section छेत्र फल दिया हुआ है 3.6 into 10 to the power minus 3 meter square और B1 चुमकी छेत्र के तीब्रता का फेलू दिया हुआ है 0.25 tesla पहले गेलवानो मीटर के लिए गेलवानो मीटर फर्स्ट गेलवानो मीटर सेकेंड का दिया हुआ है R2 14 यह R2 हो जाएगा यह होगया 14 ohm N2 42 दिया हुआ है N2 equal to 42 area of the cross section A2 equal 1.8 into 10 to the power minus 3 meter square और चुमकी छेत्र के तीब्रता B2 equal to दिया हुआ है 0.50 tesla दोनों मीटरों के लिए spring निए तांग constant है जो spring constant होता है k वो constant है दोनों के लिए k k है M1 की धारा सुगरता हो और voltage सुगरता ही का ratio याद किजिए धारा सुगरा ही ता और voltage सुगरा ही ता है दोनों के लिए हमको गर्णा करना है ठीक है ये इसके धारा सुगराहिता का फर्मूला है इसको याद कर लेना आप लोग चेप्टर के अंदर नहीं था ये धारा सुगराहिता का फर्मूला होता है I equal to N A B upon K यदि इसको हम I S2 upon I S1 के लिए लिखें ये धारा सुगराहिता का फर्मूला है और उसको हम दूसरे और पहले कनुपात के लिए हम लिखें इस पकार से तो यहाँ पर हम ये क्या है सब अंज में है तो 2 उपर रहेगा N2 A2 B2 और K reciprocal है तो K1 उपर चला जाएगा और नीचे यहाँ पर हो जाएगा N1 A1 B1 और K2 नीचे हो जाएगा लेकिन question में बोला है कि वो K constant है दोनों constant है तो constant है तो उसका कोई मतलब ही नहीं है उसको cancel out जाएगा अब value को put up कर और push नहीं करना है गुणा भाग बस करना है N2 म्यालीस 42 A2 1.8 into 10 to the power minus 3 B2 0.50 के के कट गया क्योंकि वो constant है अपान N1 N1 है 30 फास्तु गरना है बस और कुछ नहीं है 3.6 into 10 to the power minus 3 और B1 0.25 0.25 इसको हल करो हल करो इसको कितना आता है देखो यह इसके साथ कर जाएगा 25 दूनी 50 18 दूनी 36 2 के साथ कर जाएगा अब 42 में 30 को divide करेंगे पर ठीक है तो 6, 47, 42 7, 6, 47, 42 6, 35 7 upon 5 7 में 5 को divide करें है अपन तो कितना आएगा देखो 7 divided by 5 1.4 1.4 5 एकम 5 और 2 5 और 20 1.4 clear तो यह इसका ratio 1.4 है तो क्या है बक्वास कुछ नहीं है value दिया यह formula बस आपको पता होना चाहिए और इसके बाद इसको हम अनुपात निकालने के लिए इस formula में अब हम निकालेंगे विभाव सुग्राहिता एने भी अपन के इन्टू आर होता है विभाव सुग्राहिता ठीक है यह मैं एक portion मीटा रहा हूँ मैं तो विभाव के आधार पर एदिया आप सुग्राहिता निकालेंगे तो यह भी हो जाता है और फर्मूला में ध्यान रखना के इन्टू आर हो जाता है अब इसको तुलनात्मा फर्मूला हम यह दिबनाएं तो वी एस टू अपान वी एस बन तो फर्मूला क्या बन जाएगा एन्टू, एटू, बी टू और यह के वन उपर क्योंकि यह बटे में है और उपर आर वन यह हो जाएगा और नीचे हो जाएगा एन्वन, एवन, बी वन, के टू, आर टू अब यहाँ पर लेकिन के वन, के टू के बराबर है कोस्चन में यहाँ पर दिया है न के कांस्टेंट है k constant मतलब k1 equal to k2 धियान रखना है अब इसे मान को भरो n2 का मान 42 into a2 का मान 1.8 into 10 to the power minus 3 b2 का मान 0.5 into r1 इसमें नया चीज़ होगा तो r1 का value दिया है 10 ये होगया 10 अब 5 n1 का value कितना दिया हुआ है ये 30 into इसका value 3.6 3.6 into 10 to the power minus 3 into b1 का value 0.25 और r2 का value r2 इस्टाटिक में दिया 14 ये होगया 14 अब इसको साल्व करो भई देखो 10 to the power minus 3 इसके साथ cancel हो गया 25 दूनी 50 हो गया ये 2 हो गया इसके बाद ये 2 2 के साथ cancel out हो गया और यहाँ पर हो जाएगा चोदाति ये ब्यालिस ये पूरा cancel हो गया सब cancel हो गया ठीक है क्योंकि 10 into 420 होगा 420 और यहाँ पर 30 into 14 भी 420 होगा दोनों cancel out आएगे और हो गया 1 तो ये इसका अंसर इसका ratio 1 आएगा देखें विखाव सुग्राहिता का अंसर कितना दिया हुआ है 1 तो कुछ नहीं है बस ये फार्मूला आपको ध्यान रखना है बढ़ धारा सुग्राहिता एक बार विखा सुग्राहिता कुछ नहीं सब cancel out हो जा रहे है और आंसर बना गया ठीक है ये हो गया हमारा question number 10 तो इसका इसकी शार्ट लेना है तो आप ले सकते है दुसरा उससे related फार्मूला बाकिन बुणा भाक्त आप करी लेंगे next 11 number question एक प्रकोस्ट में प्रकोस्ट मतब जो बंद कंटेनर है 6.5 गास 1 गास इकल टेल माइनस 4 टेसला होता है एक समान चुमकी छेतर बनाए रखा गया है इस समान चुमकी छेतर में एक इलेक्टरन 4.8 इंटू 10.6 मीटर पर सेकंड के बेख से छेतर में लंबत प्रवेस करता है ब्याक्या कीजिए कि इस इलेक्टरन का पास प्रिक्ताकार होगा ये साइकलोटरन पर best question है नीचे E का value दिया है और इसका मान दिया हुआ है ठीक है तो question में कुछ नहीं है बहुत आसान है साइकलोटरन का condition आपको पता है क्या का given है सबसे पहले मैं लिख दूँ तो given है चुमकी छेतर की तिब्रता B equal to दिया हुआ है 6.5 gas 6.5 gas that means 6.5 into 10 to the power minus 4 Tesla इसको Tesla मतलेंगे एक electron पर आवेस हम को मालूम है 1.6 into 10 to the power minus 19 कुलाम ये होता है electron का चाल दिया हुआ है electron का velocity कितना 4.8 into 10 to the power 6 4.8 into 10 to the power 6 meter per second ये आपको दिया है सबसे पहले जो given है दिया है उसको में लिख लेते हैं ये ये दिया है ठीक है velocity दिया है और दिया है electron का दरब विबान इस standard होता है 9.1 मतलब mass आपदा electron 9.1 into 10 पर minus 31 kilogram इसको याद रखना आप हमेशा चुमबकी छेत्र लंबवत प्रवेस करता है तो theta equal to 90 degree मतलब situation इसमें इस तरह का है ये चुमबकी छेत्र ये प्रकोस्ट है और इस प्रकोस्ट में ये क्या है चुमबकी छेत्र के तिवरता की दिशा है और यहाँ पर एक electron लंबवत ये जो electron है इसके लंबवत इसमें प्रवेस करता है और cyclotron के सिधान समझानता है कि किसी चुमबकी छेत्र पर जब electron लंबवत प्रवेस करता है तो वहा लारेंजबल के कराण उसमें अभिक्यंद्रवल उत्पन हो जाता है और वहाँ रित्ती गती करता है question में पूछा है रित्ती गती क्यों करेगा तो लारेंजबल के कराण वह रित्ती गती करेगा और लारेंजबल का concept यहाँ पर क्या है कि cyclotron आपको याद होगा M20 करपनार मतलब जो अभिक्यंद्रवल होता है वह लारेंजबल F equal to QV sin theta QV sin theta के बराबर होता है यही cyclotron का principle है तो अभिक्यंद्रवल जो होता है वह लारेंजबल के बराबर होता है अब इसमें हमको पूछा है question में कि कितने त्रिज़्या के पस्ट पर वह गती करेगा तो त्रिज़्या के लिए हम इसको salve कर लें वैसे gyro radius को formula आपको diet में बताया हुगा था लेकिन यहाँ पर मैं salve कर देता हूँ उसको एक भी इसके साथ मैं cancel हो जाएगा तो R equal to हो जाएगा M into V R को मुझर transfer किया और अपान हो जाएगा Q into B और theta तो क्या है 90 degree तो sin 91 हो जाएगा आपको याद होगा कि gyro radius करके formula हमने derive किया था अब यहाँ सब के मान को भर देते हैं electron का mass 9.1 into 10 to the power minus 31 इसकी velocity 4.8 into 10 to the power 6 अपान यह उस पर आवे से electron पर 1.6 into 10 to the power minus 19 और B क्या है चुमकी छेतर की तिवरता जो कि 6.5 into 10 to the power minus 4 आप इसको आप salvo करना यह मैं आपके लिए work दिया इसको अराम से salvo करना इसको salvo करने से क्या आएगा यह मैं आपको बता देता हूँ value put up करने के बाद 4.2 into 10 to the power minus 2 4.2 into 10 to the power minus 2 meter यह इसका answer आएगा तो इतने radius के path पर यह जो electron अंदर भूस रहा है छेतर में वह इतने 30 के path पर क्या करेगा वरी तीगती करेगा प्रपोस्ट के अंदर ठीक है तो यह इसका answer है अब इसमें जो question number 12 दिया है वो इसी question number 11 पर based है मतलब question number 12 पर जो अपन करेंगे तो question number 11 का जो data है इसी के best पर आगे calculation करने के लिए बोला है तो इसको update लिजिए एक बार फिर मैं start करता हूँ question number 4.12 जो की same question है calculation अलग है यहां तो radius निकालने की बात किया और question number 12 में आप statement में देखो गोड से पढ़ो 12 में बोलता है कि बृत्ताकार कक्षा में electron की परिक्रमा आवरित्वी प्राक्त कीजिए अब उसकी frequency के याद करने बोलता है तो direct frequency के लिए मैं आपको formula बता दू qb upon 2 pi m qb upon 2 pi m इसका भी formula gyrofrequency बोलते हैं gyrofrequency बोलते हैं इसका भी मैंने आपको formula बताया था ठीक है तो यहाँ पर आप value put up कर दो q का value 1.6 into 10 पर minus 19 और यह 6.5 into 10 to the power minus 4 upon 2 into 3.14 और mass 9.1 into 10 to minus 31 यह इसका frequency हो जाएगा यह new है ना आप रित्ती हम निकाल रहे है gyro आप रित्ती मैंने फुल मिला के cyclotan वाले topic में इस इसका value put up करना है और हल करना है इसको भी आप हल कर लोगे 18.18 into 10 to the power 6 18.18 into 10 to the power 6 hertz इतना आएगा इसका answer 10 to the power 6 hertz clear तो यहाँ पर आपको दो formula यूज करना है वैसे एक एक ही question में दे सकतफ है इसको जबरन दो question बना दिया 11 नंबर question में आपको 3 जयाद करना है और 12 नंबर question में उसकी आवरित्ती जयाद करना है और यह wave पर निर्भर नहीं करता है यह आवरित्ती पर निर्भर करता है ठीक है वह electron के velocity पर depend नहीं बलकि उसकी आवरित्ती पर depend करता है तो यह हो गया question number 12 और लास्ट question देखते हैं आपन question number 13 और आप देखे लिए कि इस exercise की पूरे question direct calculation पर best है 13 30 फेरो वाली एक व्रित्ती कुंडली की तरीज़ आठ सेंटिमीटर है जिसमें 6 एंपियर विदुधारा प्राहित हो रही है यह व्रित्ती कुंडली पर best question है देखे और यह क्या का given है question के statement आप ध्यान से पढ़ो एक व्रित्ती कुंडली है और यह चुंबकी छेत्र की तिव्रता की दीशा है और question में दिया क्या क्या है फेरों की संख्या N 30 फेरों के संख्या N equal to 30 30 फेरे इस कुंडली में लगाए गए हैं और बोलता है radius 8 cm इसका radius है 8 cm that means 0.8 meter सब का भाग देंगे तो ठीक है 0.08 0.08 meter सब का भाग देंगे तो धारा 6 amp धारा I है 6 amp आप स्टेट्मेंट बोर्ड से पढ़ लिजे ध्यान से और चुमकी छेत्र की तिव्रता 1 tesla B equal to 1 tesla theta 60 degree दिया हुआ है यह 60 degree के एंगल बना के हमको find करना है theta का value क्या है 60 hands तो theta question में दिया है 60 degree यह दिया हुआ है और इस पर बल अगुरने के हमको गर्णा करना है तो tie equal होता है N I A N I A B sin theta यह बल अगुरने का formula है टा का अब बस value को बूट आप कर दो N का value 30 current का value 6 क्या रहा है इसमें भी कुछ नहीं है area radius इतना दिया हुआ है ठीक है तो radius यहाँ पर कितना हो जाएगा radius दिया हुआ तो pi r square हो जाएगा ठीक है pi r square क्योंकि यहाँ पर area रित का 6 रफ़र pi r square तो यहाँ पर मैं pi लिख दिया और r का value हमको question में दिया है 0.08 का whole square यह हो गया a का value into b का value कितना दिया हुआ है 1 तो b तो 1 लिख दिया और यहाँ पर sin 60 degree sin 60 कमान that equal to 30 into 6 into pi का value 3.14 into 0.08 का whole square into 1 को छोड़ो sin 30 हो गया root 3 upon 2 इसको आप solve करोगे root 3 का value 1.732 होता है याद रखना न root 3 equal to 1.732 तो इसको आप solve करोगे यह पूरा जब आप solve करोगे तो इसका answer मिल जाएगा 3.133 newton meter 3.133 इसको भी आप solve कर लेना यह जितना भी मैं आपको simplify कर रहा हूँ यह आपको करना ही है तो यह हमारा last question है इसमें b part भी है b part में क्या है ta constant होता है ध्यान रखना b part का इसका answer होयाएगा ta constant यह कभी change नहीं होता है बल आगू नकमान नियत होता है तो इस तरह से आपने देखा NCRT के पूरे question मैंने आपको बताया और पूरे question में 100% only calculation है तो यह वाला जो chapter है हमारा धारा का चुमकी प्रभाव इसके numerical कठी नहीं बहुत सरल है बस दो बातों का आपको ध्यान में रखना है कि question को ध्यान से पढ़ो और क्या दिया है यह लिखो जब आपको क्या दिया है यह लिख लोगे तो आपको related formula पता होना से ही है कि बल आपको निकालने बोला भई तो बल आपको नकामान क्या होगा और तीसरा important बात है यह आपको हल करना आना सही है यह दिये हल करना नहीं आएगा तब तो numerical करने का कोई मतलब भी नहीं है इसको हल करना teacher का काम नहीं है इसको आप साल्व करिए मैं तो calculator से करूँगा और आपको manual करना है क्योंकि आपको exam में लिखना है क्योंकि बीना calculator कि 100 साल को करना है तो practice आपकी होनी चाहिए तो गुणा, भाग, जोड़ना, घटाना जो भी process है मैंस कर उसके आप अप अच्छे से practice करिए इस तरह से यह numerical को आप अच्छे से करिए और formula आपको पहले learner होना चाहिए ओके, thank you